दोस्तों, काफ़ी सारी कंपनियाँ ऐसी होती हैं जो कि अपने shares का स्प्लिट करती रहती हैं और अपने एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स को बोनस shares इशू करती रहती हैं। तो इन कंपनियों के फंडामेंटल्स अगर अच्छे हैं दोस्तों और हम लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं इन स्टॉक्स में, तो आने वाले समय में हमें एक मल्टी बैगर रिटर्न्स मिल सकता है इन स्टॉक्स से। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से stock4retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे Finolex Industries लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। यहाँ पे जानेंगे पूरी डिटेल्स, यहाँ पे देखेंगे फंडामेंटल्स क्या है इस कंपनी के और साथ ही साथ जानेंगे कि इस कंपनी ने जो stock split अनाउंसमेंट किया है उसकी एक्स डेट क्या है, यानी कि किस डेट से पहले अगर आप इस स्टॉक को परचेज करते हैं, बाई करते हैं, अपनी पोर्टफोलियो में रखते हैं तो आपको stock split का फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ओवरऑल फंडामेंटल्स जान लेते हैं Finolex Industries लिमिटेड के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि इंट्रिंसिक वैल्यू की यहाँ पे बात करें तो current price is less than intrinsic value, FD से ज़्यादा रिटर्न्स दे रही है। डिविडेंड यील्ड इनका अगर देखें तो 1.63% के आसपास है, जो कि एक बेहतरीन डिविडेंड यील्ड है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए। और ये स्टॉक यहाँ पे ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो इस स्टॉक में अभी भी बाइंग की जा सकती है। अभी हम हालांकि देखेंगे कि क्या करंट प्राइस पे हम इस पे बाइंग कर सकते हैं और साथ ही साथ stock split जो अनाउंसमेंट हुआ है उसके बाद ये प्राइस मूवमेंट कहाँ तक जा सकता है। ठीक है, ये stock A S M G S M की लिस्ट में नहीं है और प्रमोटर share holding की यहाँ पे प्लेजिंग देखने को नहीं मिल रही है। अगर हम इसका ऑल टाइम चार्ट देखें तो आप देख सकते हैं कि कितनी बेहतरीन कंपनी है। 1800% के आसपास यहाँ पे ऑल टाइम रिटर्न्स दिया है और इसका चार्ट देखिए, एक बेहतरीन चार्ट है और जब भी इसमें गिरावट होती है इसमें ज़रूर बाइंग करनी चाहिए। आप देख सकते हैं मार्च की गिरावट के बाद कितनी ज़बरदस्त तरीके से इसने ऑलमोस्ट 100% रिटर्न्स दे दिया है पिछले एक साल में। ठीक है, जहाँ तक वैल्यूएशन की बात करें तो इसका स्टॉक का पी रेशियो यहाँ पे 22 के आसपास है, तो इसको करंटली ओवर वैल्यूड की कैटेगरी के आसपास जाते हुए हम देख सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल इसमें बाइंग की जा सकती है क्योंकि यहाँ पे स्टॉक का पी रेशियो अभी सेक्टर पी रेशियो से कम ही है। आप देख सकते हैं 35 के आसपास सेक्टर पी रेशियो है और स्टॉक का पी रेशियो यहाँ पे 22 के आसपास है। ठीक है, चलिए यहाँ पे कंपनी के फाइनेंशियल्स देखते हैं हम। तो आप देख सकते हैं कि इसका ओवरऑल अगर हम रेवेन्यू की बात करें तो 2017 में 2600 करोड़ रुपए के आसपास रेवेन्यू था और 2020 में यहाँ पे 3000 करोड़ रुपए के आसपास रेवेन्यू है। अगर हम प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो 500 करोड़ रुपए के आसपास प्रॉफिट बिफोर टैक्स यहाँ पे 2017 में और 400 करोड़ रुपए के आसपास 2020 में देखने को मिल रहा है। ठीक है, ओवरऑल ये प्रॉफिटेबल कंपनी है। और यहाँ पे अगर हम बैलेंस शीट देखें तो आप देख सकते हैं कि इनके पास टोटल एसेट्स यहाँ पे देखिए 2800 करोड़ रुपए के आसपास, वहीं पे लाइबिलिटीज़ की हम बात करें तो 900 करोड़ रुपए के आसपास लाइबिलिटीज़ है और लाइबिलिटीज़ भी बढ़ती हुई हमें कहीं ना कहीं से दिखाई दे रही है। चलिए अगर हम कैश फ्लो देखें यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि फ्री कैश फ्लो 2017 में 156 करोड़ का था और यहाँ पे 2019 में 288 करोड़ और 2020 में यहाँ पे 35 करोड़। तो हालांकि जो लॉकडाउन वगैरह हुए थे उनकी वजह से यहाँ पे बिजनेसेस में कमी आई थी, तो यहाँ पे फ़िलहाल इस बात को हम इग्नोर कर सकते हैं।
ठीक है, एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे share holding पैटर्न देख लेते हैं। तो share holding पैटर्न आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रमोटर के पास यहाँ पे बावन परसेंट के आसपास share holding है और किसी भी प्रमोटर share holding यहाँ पे प्लेजिंग नहीं देखने को मिल रही है। बत्तीस परसेंट के आसपास पब्लिक के पास है, तेरह परसेंट के आसपास म्यूचुअल फंड के पास है और एफ I H के पास यहाँ पे ढाई परसेंट के आसपास ओवरऑल share holding देखने को मिल रही है। ठीक है, अब ये सर्कुलर देख लेते हैं Finolex Industries द्वारा, जो कि 30 मार्च यानी कि कल के दिन लाया गया था ये सर्कुलर। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो अपना फेस वैल्यू था share का दस रुपये का, उसको स्प्लिट कर दिया है दो रुपये की फेस वैल्यू पे। तो फेस वैल्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है जब भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे होते हैं किसी भी स्टॉक में। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो फेस वैल्यू इस पर्टिकुलर share का हुआ करता था दस रुपये, अब ये स्प्लिट हो जाएगा। यानी कि अगर आप एग्जाम्पल लें, एक पिज़्ज़ा का टुकड़ा है जिसमें आपने दस टुकड़े कर दिए, तो होता क्या है कि अब ये पिज़्ज़ा तो रहेगा वही, लेकिन यहाँ पे दस अलग-अलग टुकड़े हो जाएंगे। सेम यही चीज़ होती है स्टॉक के स्प्लिट के साथ। तो यहाँ पे क्या होगा कि जो फेस वैल्यू यहाँ पे दस रुपये का था, ये स्प्लिट होके यहाँ पे हो जाएगा दो रुपये का। ठीक है, अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है दोस्तों कि हर एक एग्जिस्टिंग share जो आपके पास ऑलरेडी हैं, ठीक है, अगर आपके पास एक share है ऑलरेडी, तो जब ये स्प्लिट हो जाएगा फेस वैल्यू दो रुपये में, तो आपको उस पर्टिकुलर एक share पे मिल जाएंगे यहाँ पे पाँच share. यानी कि अगर आपके पास सौ shares हैं तो आपके पास at the end of share split हो जाएंगे पाँच सौ shares. ठीक है, यहाँ पे कंपनी के बिजनेस सेगमेंट की अगर हम बात करें तो हम देख सकते हैं कि ये largest producer of PVC pipes and fittings in India है। पीवीसी रेसिन और पीवीसी पाइप्स एंड फिटिंग्स इनका overall portfolio, product portfolio divisions है। ठीक है, यहाँ पे अगर हम प्रोडक्ट पोर्टफोलियो देखें तो आप देख सकते हैं कि एग्रीकल्चर के लिए पाइप्स एंड फिटिंग्स यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं सॉल्वेंट सीमेंट के लिए भी यहाँ पे प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करते हैं, सीवरेज पाइप्स भी मैन्युफैक्चर करते हैं, plumbing pipes, S W R pipes, C P V C pipes और कास्टिंग पाइप्स भी ये मैन्युफैक्चर करते हैं। तो एक तरह से देखा जाए तो डाइवर्सिफाइड प्रोडक्ट पोर्टफोलियो है इनका ओवरऑल। ठीक है, जहाँ तक रही बात इसके टेक्निकल्स की, तो आप देख सकते हैं कि अगर ये 50 डेज़ और 100 डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर क्लोज होता है तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपको सात सौ रुपये तक के लेवल्स की यहाँ पे मोमेंट देखने को मिल सकती है करंट मोमेंट के हिसाब से, क्योंकि यहाँ पे आर एस I levels देखें तो अभी भी ओवरबॉट जोन में नहीं गया और ऑसम ऑक्सीलेटर के बार्स अभी भी नीचे की तरफ बन रहे हैं, यानी कि इसमें अभी ऊपर के मोमेंट की संभावना यहाँ पे ज़्यादा है। ठीक है, जहाँ तक रही बात यहाँ पे stock split की, तो आप देख सकते हैं कि जो रिकॉर्ड डेट है यहाँ पे 16 अप्रैल है, यानी कि एक्स डेट यहाँ पे एक दिन पहले जनरली होता है, पंद्रह अप्रैल के आसपास होगा। तो 15 अप्रैल से पहले अगर आपके पास ये share आपकी डीमैट में है तो आपको share split का यहाँ पे फ़ायदा मिल सकता है। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। वीडियो को लाइक करिए, कोई भी सवाल हो तो कमेंट जरूर करिए और वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करिए। और दोस्तों यहाँ पे एक छोटा सा डिस्क्लेमर कि भाई किसी तरह का रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इस स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करिए। आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाता हूँ, तो आप लोगों के लिए एजुकेशनल वीडियोज़ लाता हूँ ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।